कि दोस्तों आज की वीडियो में हम बदाने वाले हैं कि जो हमारी वाट्डूप्स होती है उनका स्कायर फिक कैसे निकाला जाता है और उसके साथ में जो कारपेंडर की लागत होती है उसको कैसे नापा जाता है और कैसे उसका प्रैस को दिया जाता है तो सब्सक्राइब कर द कि हमारी depth नफ्सी है या नहीं नफ्सी है तो उसके बारे में हम पूरी डीटियल से आपको बताने वाले हैं तो सबसे परले अगर कोई कार्पेटर आपको कहता है कि इस कारफिट में हम अपना रिड़ बताता है तो आप कभी भी कन्फीज मत होईएगा ये वीडियो देखने के बाद में आपको क्लियर से बता जाता हूं इस कारफिट कैसे निकला जाता है तो ये वाड़ू पे हमारी पूरा उपर से नीचे साथ उपर साथ में पल्ले बने हुए नीचे साथ भी इसी तरह के पल्ले बनेंगे इसका जो प्राइज है वह आज मेजर करके में बताने वाला हो इसकी हाइठ हईट है वह 11 पे happiest की हाइट ही तो 143फीट यह हमेरा स्कारफिट निकला अया इसमें काफी सारी लोग कहता है कि हमारा गहराई की नपती है तो नहीं स्कायर फिट अगर आप निकाल लें तो उसमें गहराई कभी भी नहीं ना पी जाएगी अब बात करते हैं लेबर प्राइस की लेबर प्राइस कैसे निकल लियाती है तो जो भी labor price होती है उसको हम 143 से into कर देंगे तो उससे हमारी labor की लागत आ जाएगी जो कि हमारी wages है मजदूरी वो निकलाएगी काई जाया कियो मजदूरी के लावा मजदूरी कितनी होती है तो हमूग कि जो मजदूरी है हम भी यह लखनों में बनाया है हम लोगने वार्ट लॉब को जो हमारी जो मजदूरी है वो 595 रॉपए स्कारिफिट हम लोग लेते हैं बाकि मार्केट में जो 200 रुपए से लेके 300-300 रुपए तक की रेट जो है वो चलता है भी लखनों में और इसके लावा दोस्तों अगर पूरी कुल लागत की बात करते हैं कि पूरी विच माटेरियल अगर कोई काम लेता है तो उसका माटेरिय तक यह चलता है तो दोस्तों जैसे भी कोई रखनों गया तो बीस रखनों को जो है जो है जो भी लागत होती है यह आप रेट लेते हैं तो अपने एक लेट लेता है कि हजार तो उसी से आपको बस इंटू कर देना है यसी लंबाई को चौड़ाई से बस आपका स्कार फिट निकाल आएगा दोस्तों यह वाट्यों बाभी जल्दी कंप्लीट होने वाली है तो हम कोशिश करेंगे अगले 3-4 दिन में यह वीडियो भी डाल देते हैं तो चैनल को सब्सक कर लेजिएगा इसी तरह की आगे की वीडियो को देखने के लिए पर थाएंगे दोस्तों